चलो ठीक, आगे सब लोग की और बचे हैं। देखो इसका पहले हम लोग क्या एमसीक्यू, अब शांत रहो ना यार, <laughs> बच्चे जैसे करते हो यार तुम लोग। देखो इसका एमसीक्यू करने से पहले हम लोग क्या देख लेंगे एक बार, हुआ सर कि और थोड़ा तामझाम लगेगा, हो गया ना। चलो देखो, देखो इसका हम लोग क्या एमसीक्यू करने से पहले, बहुत लोग का ये बोल रहे हो कि थ्योरी नहीं पढ़े हैं, तो एकदम थ्योरी पढ़ने के लिए तो आप लोग क्या कोर्स का एक्सेस ले लेना, जितने लोग नहीं लिए हो, है ना, ऑनलाइन वाले भी आप लोग क्या एक्सेस ले लेना। लेकिन क्या है, एमसीक्यू डील करने का एक अलग तरीका रहता है, थ्योरी डील करने का एक अलग तरीका रहता है, ठीक है। जैसे थ्योरी जो है वो सर पढ़ाए हैं, बहुत अच्छे से पढ़ाए हैं, मैं उसी के बेस्ड पे क्या करा रहा हूँ, यहाँ पे एमसीक्यू करवा रहा हूँ, ठीक है। तो इस वाले चैप्टर का एक थ्योरी और एमसीक्यू दोनों पैटर्न देख लेते हैं। लेकिन जिसने कोर्स का एक्सेस नहीं लिया है वो क्या करेगा, एक्सेस ले लेंगे और थ्योरी वाले पार्ट में एकदम एक एक चीज को डिटेल से समझाया गया है, ठीक है। चलो देखो, ये क्या एक सर्च इंजन वाला टॉपिक आता है क्या, और एक क्या सोशल साइट वाला, ठीक। क्या एक सर्च इंजन वाला और एक सोशल साइट वाला टॉपिक रहता है, जहां से एक से दो क्वेश्चन पूछते ही पूछते हैं। इसका एक एग्जांपल हम लोगों ने किसमें देखा, मंडी वाले, सॉरी हाँ, जो मंडी वाला पेपर हुआ था उसमें आया था, अभी वाले ये वाला नहीं, उससे पहले वाला एक आया था, उसमें एमएसआई वाला, उसमें आया था ये क्वेश्चन, ठीक है। कौन सा आया था, 2006 से पूछा था विकीलीक्स से, ठीक। तो यहाँ से एक क्वेश्चन आता है, देख लो आप लोग एक बार थ्योरी। इंटरनेट या डब्ल्यू डब्ल्यू वाला मैं बताया हूँ, कहीं कहीं पे नवासी भी मिलता है, है ना, और कहीं कहीं पे नब्बे भी मिलता है। नवासी वाला एच टी एम एल है ना, एच टी एम एल वाला मिलता है, ये आप लोग देखे होंगे। तो नवासी और नब्बे दोनों कहीं कहीं पे मिल जाता है, ठीक है। तो हम लोग क्या अभी नब्बे वाला याद कर लेते हैं, ठीक। तो देखो डब्ल्यू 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 मतलब क्या, डब्ल्यू डब्ल्यू ई वाला देखे हो ना, तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई में कौन खेलता है, मान लो यहाँ पे ब्रूसली खेलता है, ठीक। तो ब्रूसली के साथ कोई भी लड़ाई करेगा तो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा या जीरो हो जाएगा, मतलब उसके सामने में हार जाएगा। क्लियर, एक चीज समझ में आया। इंटरनेट या डब्ल्यू डब्ल्यू को कब विकसित किया गया, उन्नीस सौ नब्बे में। संस्थापक कौन है, टिम बर्नर्स ली। याद कैसे करोगे? ब्रूसली के साथ कोई भी फाइट करेगा तो वो क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा या जीरो हो जाएगा। ठीक, समझ में आया? आगे बढ़े, देखो याहू क्या है? उन्नीस सौ चौरानवे, जेरी यांग और डेविड फिलो। क्या है? जेरी यांग और डेविड फिलो। याद कैसे करोगे? देखो उन्नीस सौ चौरानवे में क्या याद रखना है? चार। ठीक, तो क्रिकेट देखते हो, इतना तो नहीं देखते तो भी जानते हो ना, चौका छक्का, है ना। तो चौका, और इसमें एक प्लेयर है, कौन है? डेविड वार्नर करके, सुने होगे नाम, है ना, ऑस्ट्रेलिया का ओपनिंग प्लेयर। तो क्या करता है, जब क्रिकेट खेलते रहता है तो उसके क्या जांग में या थाई में लग के बॉल क्या जाता है? चौका जाता है। कहाँ? जब वो बैटिंग करते हैं, लेफ्ट हैंडर है, तो उसके क्या थाई में जांग में लग करके बॉल कहाँ जाता है? चौका जाता है। तो समझ में आया, चौका से क्या? चार। डेविड वार्नर क्या कर रहा है? बैटिंग कर रहा है। जेरी यांग मतलब जांग, उसको पा करके का चौका गया तो ये क्या बोला? याहू याहू, है ना, मैं याहू कोई जंगली कहे, गाना सुने होगे, है ना। तो उसमें क्या खुशी के मारे वो झूम रहा है, तो क्या बोल रहा है? याहू याहू कर रहा है। याद हुआ? याहू उन्नीस सौ चौरानवे, डेविड फिलो और जेरी यांग, याद हुआ ना सबको? आगे बढ़े, अब देखो रेडिफ मेल डॉट कॉम, क्या? रेडिफ मेल डॉट कॉम उन्नीस सौ पंचानवे, और संस्थापक कौन है? अजीत बालकृष्ण। याद कैसे करोगे? देखो रेडिफ मेल यानी कि रेडी हो रहा है कौन? मेल। कितने मिनट में? और गर्ल्स क्या दस मिनट, आधा घंटा, एक घंटा, दस मिनट, वाह रे। रेडिफ मेल मतलब मेल जो है वो रेडी हो जाता है कितने मिनट में? पांच मिनट में। उसका नाम क्या है? अजीत बालकृष्ण। ठीक, याद हुआ? तो अजीत बालकृष्ण जो है पांच मिनट में रेडी हो रहा है, क्या है वो? मेल है। तो रेडिफ मेल डॉट कॉम उन्नीस सौ पंचानवे, अजीत बालकृष्ण। फिर से एक बार रिपीट देख लो, डब्ल्यू डब्ल्यू क्या, तो ब्रूसली खेला तो उसके सामने में क्या हो गया? या जीरो हो गया। दूसरा क्या? याहू, याहू मतलब डेविड वार्नर जांग में पाके क्या गया? चौका गया, तो क्या बोलने लगा? याहू याहू। ठीक, समझ में आया? उसके बाद क्या देखिए, रेडिफ मेल डॉट कॉम, है ना। तो रेडी हो रहा है मेल कितने मिनट में, उसका नाम क्या है? अजीत बालकृष्ण। हुआ, समझ में आया? आगे देखो, हॉट मेल कितना? उन्नीस सौ शब्बीर भाटिया और जैक स्मिथ। ठीक, समझ में आया? अब देखो जैक स्मिथ से आप स्टीव स्मिथ जानते हो, उसी का प्लेयर है, कहाँ का? ऑस्ट्रेलिया का। ठीक, और वो क्या हिलते डुलते रहता है ना, हिलते डुलते रहता है मतलब हॉट मेल। ठीक, और हिलते डुलते रहता है तो वो क्या है? ठीक है, ऑनलाइन वाले समझ जाना जी। ठीक है, आप लोग को समझ में आया ना? तो उसको बोलना नहीं चाह रहा हूं मैं, समझ में आ गया। तो क्या हिलते डुलते रहता है मतलब हॉट मेल, या उसको दूसरे तरीके से भी याद कर सकते हो, अच्छा लड़का है, है ना, लेकिन क्या है, कौन? स्मिथ। याद हुआ? कई चीजें यहाँ पे लुप्त हो गई है, जिसको बीप बोलते हैं, बीप हो गई है, तो बीप वाले जगह को आप लोग क्या कर लीजिएगा, फिल कर लीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़े। अब क्या है, नौकरी डॉट कॉम। क्या है? तो नौकरी डॉट कॉम में देखो, नौकरी पाओगे तो साथ साथ पाओगे, है ना, अकेले पाओगे तो क्या मजा यार, जहां आस पड़ोस के लोग पढ़ रहे हो एक दूसरे के साथ, तो साथ साथ लगेगा तो सही है, है ना। तो साथ साथ क्या लगेगा, साथ साथ क्या लगेगा, नौकरी। ठीक, तो नौकरी डॉट कॉम कितना है, उन्नीस सौ संतानवे। ठीक, और कैसे, जब आपका नौकरी लग जाएगा तो क्या चंदा इकट्ठा करके आप लोग क्या जाओगे, फिर पिकनिक जाओगे, टूर जाओगे, है ना, इधर उधर वहाँ। ठीक, नहीं समझ में आया, रहन दो फिर। नौकरी डॉट कॉम क्या, साथ साथ नौकरी लगेगा, है ना, तो फिर आप क्या करोगे, चंदा इकट्ठा करके घूमने जाओगे, टूर जाओगे, है ना, समझ में आया। अब देखो गूगल सर्च इंजन ये पूछता ही पूछता है, है ना, तो याद कैसे करोगे, कुछ भी आप लोग को पता नहीं रहता है तो किसमें खोजते हो आप लोग, गूगल में। तो आजकल हर किसी को देख लो, ठीक है, छोटा से छोटा बच्चा क्या करने लगता है, सर्च करने लगता है। कुछ भी छोटा चीज पूछो, बता रहे बोलने से नहीं जानता, और क्या करता है, आठ खोजने लगता है। ठीक है, नहीं समझ में आया, बाद में बता देना, ठीक है। <laughs> तो गूगल सर्च इंजन क्या है, गूगल में कोई भी सर्च करता रहता है, ठीक है, आठ। ठीक, तो आपको कल बताया था मैं कि कैसे गूगल जब खोज लोगे तो एक पेज निकलेगा, है ना, ऐसा पेज निकलेगा जहां पे गूगल का क्या आइकन रहता है। तो जैसे ही आप गूगल का नाम लोगे तो ये वाला पेज आपके ब्रेन में क्या होगा, फिट होते जाएगा कि हाँ ये वाला पेज आएगा। देखे होगे ना, गूगल क्रोम खोलते हो या कुछ भी गूगल करते हो तो ये वाला पेज आता है, ब्रेन में फिट हो गया।
तो गूगल का नाम लेते ही क्या पेज में या जो ब्रेन है उस ब्रेन में ये वाला पेज क्या हो रहा है, ट्रेस हो रहा है, ठीक। तो समझ में आया? गूगल सर्च इंजन की खोज कब हुई थी? उन्नीस सौ अंठानवे में। क्या है? लैरी पेज और सर्गी ब्रेन। समझ में आया? इसको समझ लेना। अब देखो मेक माई ट्रिप, क्या make my trip, make my trip कितना रुपए में आया, सॉरी कितना में आया? दो हजार में। और क्या? दीप कालरा। तो रुपए का कहने का क्या मतलब है, देखो कहीं भी ट्रिप जाओगे तो कितना रुपया पकड़ के जाओगे, कितना रुपया, ठीक, समझ में आया? तो कहीं भी ट्रिप जाओगे तो कितना रुपया पकड़ोगे? तो मेक माई ट्रिप कब आया था, याद हुआ ना? मेक माई ट्रिप कब आया? दो हज़ार में, ठीक। और कहाँ? एकदम काल रात्रि में, काल भैरव में निकल रहे हो ना, ट्रिप कहाँ? एकदम रात्रि के समय में निकलते हो, काल रात्रि या कालरा, ठीक है। अब इसको दूसरे तरीके से याद किया था, याद कराना नहीं हो पाएगा यहाँ पे, तो ऐसे याद रखो। क्या? मेक माई ट्रिप, ट्रिप निकलेंगे दो हज़ार रुपया लेकर के, कब निकलेंगे? रात्रि काल में। कब निकलेंगे? रात्रि काल। और उसको ही क्या बोलते हैं? दीप कालरा, दीप कालरा। याद हुआ सबको? आगे देखें, देखो विकी नाम का दो लड़का आएगा, विकी नाम का दो कैरेक्टर याद करेंगे। एक कैरेक्टर क्या, विकी जो है अच्छा सिंगर है, ठीक है, क्या जा रहे हो, ठीक है, ये ऑनलाइन आएगा देख लेना उसके बाद, ठीक है, रिकॉर्डिंग में कल से जल्दी स्टार्ट कर देंगे मैडम। तो विकी नाम का क्या बोल रहा हूँ मैं, दो कैरेक्टर आएगा, एक कैरेक्टर जो है वो सिंगर होगा और एक कैरेक्टर क्या होगा, एकदम असाध होगा। असाध मतलब समझते हो ना, ठीक है, ठीक। तो विकी नाम का दो कैरेक्टर आएगा बोल रहा हूं मैं। एक विकी जो है सिंगर रहेगा, सिंगर है मतलब अच्छा आदमी है ना, वेल्स, वेल्स यानी कि वेल आदमी बोल रहे हैं, एकदम वेल मस्त वाला। तो विकीपीडिया एक नंबर बोल रहे हैं, मतलब पहला जो कैरेक्टर है विकी, एक नंबर क्या है, सिंगर है, वेल है, वेल एजुकेटेड या वेल दिखने वाला लड़का है। तो वेल्स और सिंगर कब है, दो हज़ार एक में विकीपीडिया। और एक जो विकी बताया हूं वो क्या है बोला हूं, असाद है। असाद है से क्या, असांजे। तो पूछा क्या गया है, ये वाला पूछा गया है यार, ठीक है। विकीलीक्स क्या है, असाद है मतलब असांजे, ठीक, असाद है बोल रहा हूँ, असांजे। तो जो असाद रहता है उसको फिर क्या बोलते हो? ठीक, 2006। समझ में आया ना? तो विकिपीडिया से क्या 2001 पहला वाला कैरेक्टर, वो पहला कैरेक्टर एक नंबर का क्या सिंगर और अच्छा आदमी था, लेकिन दूसरा वाला जो विकी कैरेक्टर है वो क्या है? असाद, और उसके साथ साथ क्या है? 2006 है, ठीक है। फेसबुक ये तो सबको जानते होगे, है ना, मार्क जुकरबर्ग। और कब आया था? चार, दो हज़ार चार। नहीं याद होगा तो देखो फेसबुक कितने लेटर का है? चार लेटर का है ना। फेसबुक कितने लेटर का है? चार लेटर का। तो 2004 क्या है? मार्क, मार्क जुकरबर्ग, ठीक, समझ में आया। यूट्यूब एकदम जानते हो, है ना, कब है? 2005। ये आरकुट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है यार। यूट्यूब कितना? 2000। इसका क्या स्टीव चेन और चार्ल्स हुली और जावेद करीम। याद कैसे करोगे? देखो यूट्यूब क्या सुबह सुबह से एकदम पाँच मिनट के लिए खोलते हो, है ना? नहीं, कोई बात नहीं, खोल लेना, ठीक है। तो पाँच मिनट के लिए खोलते हो, लेकिन क्या धीरे धीरे चैन बनते जाता है वो, हौले हौले धीरे धीरे चैन बनते जाता है, और आधा घंटा पार, एक घंटा पार, उसके बाद फिर अलार्म बजता है, कोचिंग जाना है, चलो चलो, है ना, यही होता है। तो यूट्यूब क्या कर रहे हैं? पाँच मिनट के लिए खोल रहे हैं, पाँच मिनट के लिए क्या कर रहे हैं? खोल रहे हैं, लेकिन वो क्या धीरे धीरे या होले होले क्या बनते जा रहे हैं? चैन बनते जा रहे हैं। धीरे धीरे या होले होले क्या चैन बनते जा रहे हैं, है ना। और यही कर्म कर रहे हो यार, तो करम से करीम याद हुआ। 2005 यूट्यूब धीरे धीरे चैन बन रहा है, होले होले यानी होली, और यही करम है मतलब करीम। याद हुआ 2005 तक कि किसी को कोई डाउट इसमें? आगे बढ़े, डाउट है किसी में कुछ? अब उसके रिवाइज करेंगे, कंप्लीट कर देने सो। इंस्टाग्राम, ठीक, इंस्टाग्राम कितना है? 2010। इंस्टाग्राम कितना है? 2010। आजकल ट्रेंडिंग में क्या है? इंस्टाग्राम, है ना। तो इंस्टाग्राम को जब तक आप लोग बस करके नहीं रखोगे या 10 बस करके नहीं रखोगे, काम खत्म है, है ना। समझ में आ गया ना? तो आप लोग क्या इंस्टाग्राम आएगा तो क्या बोलोगे? बस, 10 बस, ठीक, 10 बस, ठीक है। तो क्या इसमें फिर और क्या नहीं करोगे? क्लिक नहीं करोगे। क्लिक क्लिक करके क्या चर चर करके क्लिक करते हो ना, तो क्या माइक क्रीजर, ठीक है। इंस्टाग्राम में आएगा तो क्या बोलोगे? दस बस, और उसमें नहीं करोगे, ठीक है, क्लिक नहीं करोगे, उसी को क्या क्लिक से क्रीजर, ठीक है, समझ में आया? आगे बढ़े। अब देखो ट्विटर, ट्विटर से क्या याद करने के लिए बोला हूं मैं? टमाटर, है ना। टमाटर किस में होता है याद करो, डोसा में होता है कि नहीं होता? होता है ना। और इसको तो पढ़ लोगे आप, समझ में आया? तो ट्विटर से क्या टमाटर, टमाटर क्या 2006, और टमाटर किस में रहता है? डोसा में, ठीक है। तो डोसा से डोरसे, समझ में आया क्लियर? उसके बाद देखो फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट क्या 2007, सचिन बंसल और बिनी बंसल। तो फ्लिपकार्ट में क्या करते हो? कुछ ना कुछ आइटम शॉपिंग करते हो, तो क्या शॉपिंग अकेले थोड़ी करोगे, साथ साथ करोगे। लेकिन साथ साथ कौन कर रहे हैं? सचिन बंसल और बिनी बंसल। याद हुआ? साथ साथ क्या कर रहे हैं ये लोग? शॉपिंग कर रहे हैं, किसमें? फ्लिपकार्ट में। लेकिन क्या कर रहे हैं एकदम सचिन बंसल और बिनी बंसल दोनों भाई हैं, दोनों साथ साथ क्या कर रहे हैं यहाँ पे? शॉपिंग कर रहे हैं। याद हुआ सबको कि किसी को कोई डाउट है? एक बार फिर से देख लेते हैं, ठीक है। बोलते जाना साथ साथ में आप लोग, ऑनलाइन वाले भी पॉज करके आप लोग एक बार कोशिश करना देखने की, ठीक है। सबसे पहले क्या पढ़े? डब्ल्यू डब्ल्यू मतलब उसके सामने कोई भी आएगा तो वो क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा, मतलब 1990। किसके सामने बोला हूं? ब्रूसली। ब्रूसली से क्या याद कर सकते हैं? टिम बर्नर्स ली, ठीक। दूसरा क्या? याहू कब आया? 1900। संस्थापक कौन है? जेरी यांग और डेविड फिलो। याद कैसे किए? चौका मारा कौन? डेविड वार्नर, चार से उन्नीस सौ चौरानवे, और फिर क्या किया वो? याहू याहू, है ना। तो उन्नीस सौ चौरानवे से याहू, डेविड फिलो और जेरी यांग, याद हुआ? आगे बढ़े, रेडिफ मेल डॉट कॉम पढ़ रहे थे, तो मेल कितने मिनट में रेडी होते हैं? पांच मिनट में, पांच से उन्नीस सौ पंचानवे। और उस मेल का नाम क्या था? अजीत बालकृष्ण, अजीत बालकृष्ण, ठीक है। उसके बाद क्या देखे? हॉट मेल उन्नीस सौ छियानवे। इसको कैसे याद किए थे? जो स्टीव स्मिथ है वो हॉट, लेकिन क्या है? उन्नीस सौ छियानवे है, ठीक है। फिर क्या देखिए? नौकरी डॉट कॉम। नौकरी डॉट कॉम मतलब नौकरी लगा रहे हैं कितना?
सात सात, है ना, तो सात सात कर रहे हैं, फिर क्या चंदा इकट्ठा करके ट्रिप जा रहे हैं, है ना, समझ में आया। अब उसके बाद गूगल, तो कुछ भी सर्च करना है तो आठ वहीं पे जा रहा है, ठीक है। तो उसका क्या पेज और सर्गी ब्रिन, पेज आया ब्रेन में, ठीक है ना, तो सर्गी ब्रिन और लैरी पेज। फिर क्या मेक माई ट्रिप देख रहे हैं, तो ट्रिप 2000 लेकर के जा रहे हैं, और कहाँ, काल रात्रि में, काल रात्रि में मतलब दीप कालरा, याद हुआ सबको। आगे देखें विकीपीडिया, तो विकी से मैं दो कैरेक्टर याद करवाया हूं, एक तो 2001 वाला आएगा जो एकदम मस्त सिंगर आदमी है, और दूसरा क्या है एकदम असाध है, मतलब 2006 है, असाध है मतलब 2006, ठीक, समझ में आया। तो इसका कहने का क्या मतलब है, कोड समझ रहे हो ना, ठीक, होशियार हो यार। तो ये वाला हो गया। विकीपीडिया में एक नंबर है ना, क्या है, वेल्स है और सेंगर है, वेल्स और सेंगर, ठीक। फेसबुक का क्या देखिए, चार, मार्क जुकरबर्ग, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, क्यों नहीं इंपॉर्टेंट नहीं है, आरकुट 2004, ये कुट कुट वाला सब सेम है ना, ये एकदम इजीली याद हो जाएगा। यूट्यूब का क्या बताया मैं, पाँच मिनट के लिए खोलते हैं यूट्यूब, लेकिन क्या होता है धीरे धीरे हौले हौले चैन बन जाता है, और यही कर्म कर रहे हैं हम लोग, तो कर्म से करीम, धीरे धीरे हौले हौले क्या बोल रहा हूँ, चैन बनते जा रहा है, तो हुले और चैन, हुले और चैन, क्लियर। उसके बाद क्या देखे, इंस्टाग्राम देखे, तो इंस्टाग्राम जैसे है तो दस बस, वहां और क्या क्लिक नहीं करना है, ठीक, क्लिक से किरिजर, समझ में आया। अब क्या विकीलीक्स बताया हूं, ये क्या है, असाध है, मतलब 2006। अब ट्विटर से क्या याद रखना है, टमाटर, टमाटर कहाँ रहता है, 2006। फ्लिपकार्ट मतलब साथ साथ शॉपिंग कर रहे हैं, कौन कौन, सचिन बंसल और बिनी बंसल, दोनों क्या कर रहे हैं, साथ साथ शॉपिंग कर रहे हैं, ठीक, समझ में आया यार, इतना क्लियर हुआ। अब क्या करते हैं, इसी के बेस्ड में ऑब्जेक्टिव करते हैं, ठीक है, भूल आया, चलो ठीक, देख लेते हैं ना, इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनेंगे, दस क्वेश्चन के आसपास देख लेंगे। थ्योरी क्लियर हुआ ना आप लोग को? तो देखो सबसे पहले क्या गूगल, याहू और आस्क क्या है बताया हूं मैं, ठीक, समझ में आया क्या है। फिर देखो दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक सर्च इंजन, इसको थोड़ी डिटेल बताने की जरूरत है यार, ये तो आराम से समझ में आ गया, अभी पढ़ाया हूं मैं, है ना। एक सर्च इंजन एक प्रोग्राम है जो सर्च करता है, क्या सर्च करता है?
इसका फिर टिक नहीं लगाते बोलते हैं, लगा दे रहा हूं यार। क्या हो जाएगा? Google, Yahoo, ask dot com, ये क्या है? गूगल कब बना था? उन्नीस सौ अंठानवे। याहू चौका मार रहा था, है ना, तो उन्नीस सौ चौरानवे। आस्क डॉट कॉम भी ये कहाँ का है? अमेरिका का है, बाद में आपको बताऊंगा, ठीक है। ये भी सर्च इंजन है। अब दूसरा क्या बोल रहा है, क्या हो गया? एक सर्च इंजन एक प्रोग्राम है जो सर्च करता है। क्या सर्च करता है? आप लोग को बताया हूं, गूगल ऐसे रहता है, है ना। तो क्या इसमें ही आप क्लिक करते हो और खोजते हो ना, इसमें ही क्लिक करके आप करते हो, खोजते हो। तो यहाँ क्या बोल रहा है? अंकित, अंकित सर्च टर्म में सूचना के लिए वेब पेजेस। जो ये टर्म है अंकित टर्म, यहाँ पे क्लिक करके हम लोग क्या करते हैं, खोजते हैं कोई भी, है ना। तो उसी को बोल रहा है कि एक सर्च इंजन एक प्रोग्राम है जो सर्च करता है किसको, अंकित सर्च टर्म के सूचना के लिए वेब पेजेस। ठीक, समझ में आया? आगे बढ़ें। अब देखो तीसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्च ईंधन, कौन सा एक सर्च इंजन है, कौन सा है बताओ चलो। ठीक है, क्या है? गूगल। कब बना है, किसने बनाया? पेज और ब्रिन। ठीक है, समझ में आया? ठीक, ओपेरा मिनी ये सब क्या है जी? वेब ब्राउजर है, वेब ब्राउजर। तो अगली क्लास जो रहेगी हमारी किस पे रहेगी? वेब ब्राउजर पे रहेगी। अभी किसके बेस्ड पे है? सर्च इंजन, सर्च इंजन या सोशल साइट्स। अभी किसके लिए है हम लोग का? इसके लिए। अगली क्लास जब लाएंगे तो किसके लिए होंगे लाएंगे? वेब ब्राउजर। उसका भी एक कोड है ए से जेड तक, आराम से पढ़ लेना, फिर टिक लगाते रहना। ठीक है, बढ़े आगे। अब देखो निम्न में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है बताओ, कौन सा नहीं है? विंडोज। ये क्या है जी? ओएस मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक, जब ऑपरेटिंग सिस्टम वाला देखेंगे तो उस टाइम इसका डिटेल से देखेंगे कि ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे पहचानते हैं, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, है ना। तो ये सब कॉमर्शियल जो वेबसाइट रहता है उसका कैसे पहचान करेंगे, तो उसका भी शानदार ट्रिक है, आराम से देखेंगे अगली क्लास में। ठीक है, याहू देखो क्या, कब बना, बनाया कौन?
ठीक, तो क्या जेरी यांग और डेविड फिलो याद कैसे किए थे? डेविड वार्नर के थाई में लग के जाएगा क्या चौका, तो क्या बोलेगा? याहू याहू। गूगल का अभी देखे है ना, बिंग भी किसका है यार? सॉफ्ट, ये क्या है? एक सर्च इंजन है, लेकिन किसका है? माइक्रोसॉफ्ट का। आओ बिंगो टेढ़े मेढ़े, जितना जानते हो यार सब बोल देना। तो निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन है? क्या है? समझ में आया? ये दोनों क्या है? ब्राउजर। ठीक, समझ में आया? आगे देखेंगे कल की क्लास में इसको, लेकिन इसको क्या करो इतना जानो। अभी देखो फिर यही क्वेश्चन में यही रहेगा, यही सबको घुमा फिरा के घुमा फिरा के क्या करेगा, पूछेगा। ठीक है, समझ में आया? तो इसमें दस क्वेश्चन से ज्यादा नहीं देखेंगे, उतना जरूरत नहीं है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सर्च इंजन है बताओ। ठीक, समझ में आया? फायरफॉक्स किसका है? आगे देखेंगे। निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? क्या है? ठीक, बिंग किसका है? माइक्रोसॉफ्ट। आस्क डॉट कॉम पहले ही लेक्चर में देखें, आस्क डॉट कॉम किसका है? अमेरिका। ए ठीक ठीक, तो इसमें देखो क्या था इसका आंसर छह का, कौन सा सर्च इंजन है? गूगल। तो छह का आंसर क्या हो जाएगा? सी। उसके बाद सात देखिए, सात क्या निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है बोल रहे हैं? याहू आंसर। याहू अगर सिर्फ रहता तो क्या सर्च इंजन होता हो। ठीक है, अब आठवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? क्या बोल रहा है? क्रोम। ये क्या है जी? एक गूगल सर्च इंजन। इसका राइट आंसर क्या होगा? ठीक है, याहू फिर देखे थे है ना, बिंग भी देख लिए थे, ये क्या है? इसमें से क्रोम क्या है? सर्च इंजन। ठीक है, अब अल्टा विस्टा क्या है? एक क्या है? एक। ठीक है, फिर दसवां क्वेश्चन देखो, एक सर्च इंजन एक प्रोग्राम है जो सर्च करता है किसको? ये तो हो चुका है क्या? अंकित सर्च टर्म में सूचना के लिए वेब पेजेस। ठीक है, समझ में आया? आगे देखो ग्यारहवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इसका समझ में आया ना जी? दस का आंसर डी होगा। कौन सा होगा? डी। कौन सा प्रोग्राम सर्च इंजन नहीं है बोल रहे हैं? ओपेरा मिनी क्या है? वेब ब्राउजर है। ठीक है, वेब ब्राउजर है। बिंग भी क्या है? एक और गूगल क्या है एक, और याहू भी। तो ये तीनों क्या है? ये तीनों जो है वो सर्च इंजन, ठीक। जबकि इसका आंसर क्या हो जाएगा? कौन सा प्रोग्राम सर्च इंजन नहीं है, तो कौन सा नहीं होगा जी? समझ में आया? आगे देखो, गूगल सर्च आपको निम्न प्रकार से खोज करने की अनुमति देती है। आप चाहे तो उसमें क्या, ठीक, इमेज से भी खोज सकते हो, वॉइस रिकॉर्डिंग करके भी खोज सकते हो, या इमेज से भी, या उसमें लिख करके भी, ठीक। तो किसी भी फॉर्मेट में आप क्या कर सकते हो, उसको खोज सकते हो, ठीक। तो आपको किस खोज की अनुमति देती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? समझ में आया? अगर जिसको समझ में नहीं आया होगा तो एक बार प्रैक्टिकल करके देख ले, ठीक है, तो समझ में आ जाएगा उसको। अब इसको बताओ, तेरहवां विश्वव्यापी जाल या डब्ल्यू डब्ल्यू के आविष्कारक कौन है? Tim Berners Lee. कैसे याद किए थे? 1990 है ना। तो इसके साथ जो भी खेलेगा कुश्ती या डब्ल्यू डब्ल्यू ई, किसके साथ? ब्रूसली के साथ, वो क्या हो जाएगा? जीरो, जीरो या शून्य हो जाएगा, ठीक। तो इसका क्या 1990, और खोजकर्ता कौन है? ठीक, समझ में आया। अब ये क्या करता है देखो, यूआरएल जो है या डब्ल्यू डब्ल्यू में एचटीटीपी क्या है? Hyper text transfer protocol. URL का फुल फॉर्म क्या होता है? Uniform resource locator, uniform resource locator, ठीक। तो ये किसको खोज करता है जी? एचटीटीपी क्या है एक, ठीक है, और एच टी सी पी और आईपी ये भी क्या है एक प्रोटोकॉल, लेकिन ये किसके लिए प्रोवाइड होता है जी? इंटरनेट के लिए। किसके लिए? इंटरनेट के लिए। कल इसी के बेस्ड पे लेक्चर रहेगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है कि वेबसाइट एड्रेस या यूआरएल एक यूनिट, एक यूनिक नाम है जो वेब पेज पर क्या करता है, एक विशिष्ट खाली स्थान की पहचान स्थापित करता है। क्या क्या है बताओ, बताओ ना यार जल्दी, देख रहा हूं ना मैं, क्या बोल रहे हो? इसमें क्या हो जाएगा? वेबसाइट इतना टाइम से यूआरएल यूआरएल क्या कर रहे हैं? किसको है? वेबसाइट का ही है यूआरएल, एचटीटीपी, ट्रांसफर प्रोटोकॉल, यही सब तो अभी पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो आज के लिए क्या करते हैं, इतना देख लेते हैं। आगे कौन से बेस्ड पे रहेगी? वेब ब्राउजर पे, ठीक है। कल किस पे रहेगी क्लास? वेब ब्राउजर। पढ़ के आना थोड़ा बहुत, है ना। उसको बंद कर।